Hello guys, this is Shivam Sharma. तो कैसे हो सारे? और आज की वीडियो में मैं करवाने वाला हूँ strings, मतलब बताने वाला हूँ strings immutable क्यों होती हैं, मतलब कि strings ग्रो क्यों नहीं कर सकती हैं, ठीक है, strings में बाद में वैल्यूज ऐड क्यों नहीं हो सकती है, ये सब, और एक रियल वर्ल्ड के सॉफ्टवेयर में ये कहाँ यूज होता है ये स्ट्रिंग पूल का कॉन्सेप्ट। जी हाँ, ये स्ट्रिंग पूल से रिलेटेड है। प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन के साथ इस वीडियो के अंदर मैं बताने वाला हूँ आपको सारी चीज़ें। तो बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं, ठीक है। तो मैंने बता दूं कि स्ट्रिंग पूल में जो आपने बिल्कुल सारा कॉन्सेप्ट पढ़ के आए हो लास्ट वीडियो के अंदर, तभी इस वीडियो में समझ में आएगा, ठीक है। अगर नहीं पढ़ा है तो प्लीज़ या तो इस वीडियो के बाद जाके देख लेना, वरना थोड़ा थोड़ा यूँ बता दूं, स्ट्रिंग कांस्टेंट पूल नाम की एक जगह होती है जो स्ट्रिंग वालों ने उधार ली हुई है, कहाँ पर, हीप मेमोरी के अंदर, जहाँ पे वो वैल्यू को कांस्टेंट रखता है, रिपीटेटिव वैल्यू को, ठीक है। जो भी वैल्यू रिपीट मारती है किसी भी, मतलब अपना जो भी टेक्स्ट होता है या अपना कोई कंटेंट होता है, तो उसके अंदर वैल्यू कोई रिपीट मार रही है तो उसके अंदर ये क्या कर देता है, उसको कांस्टेंट रखता है, बार बार कहीं रेफर रेफर कर रहा होता है, ठीक है। तो ये Immutable क्या होता है, अब कॉन्सेप्ट, और ये क्यों नहीं कर सकते हैं वो मैं बताने की कोशिश करूंगा अभी इस वीडियो के अंदर, ठीक है। नाउ स्टैक में अब हम क्या शुरू करेंगे, एक वेरिएबल को बनाएंगे, ठीक है। तो एस स्ट्रिंग एस वन एक वेरिएबल बनाया जिसमें मेरे मान लो रियल वर्ल्ड का एग्जांपल ही समझो, जैसे कि एक हम स्कूल का बना रहे हैं, स्कूल मैनेजमेंट का एक सॉफ्टवेयर बना रहे हैं, ठीक है, बच्चों का पूरा डाटा रखा हुआ है। अब एक बच्चे का नाम शिवम है, एक, अब वहां पे बच्चे का नाम शिवम क्या, बहुत सारे शिवम हो सकते हैं, ठीक है, लेकिन मेरे को मेमोरी एफिशिएंट बनाना है जो कम से कम मेमोरी ले। अब जो कम से कम मेमोरी लेगा वो ज़्यादा से ज़्यादा स्पीड देगा, याद रखना, ठीक है। तो ऐसा भी कुछ नहीं है, थोड़ा मेमोरी जो कम ऑक्यूपाई करे, आजकल सब मेमोरी का ही तो खेल है यार, ठीक है। नो अब वो जो कम मेमोरी में कैसे काम चलेगा कि जैसे स्ट्रिंग एस वन, एक बंदा है, एक लड़के का बच्चे का नाम है जो एस वन शिवम नाम का है, ठीक है। मैंने एक हीप में मेमोरी में जगह ले ली, क्या जगह नाम की ले ली, पूल नाम की उधार, ठीक है, उसमें मैंने एक शिवम नाम का वैल्यू को स्टोर करवा दिया। नो एक और बच्चे का नाम क्या है, शिवम है। अब उस बच्चे का नाम को मैं दोबारा स्टोर करवाऊंगा क्या, दोबारा जगह घेरूंगा क्या, मेरे पास ऑलरेडी शिवम नाम का शब्द पड़ा हुआ है, मैं क्या कर दूंगा, उसको रेफर कर दूंगा, ठीक है, सीधा मैं उसको यहाँ से लिंक कर दूंगा अपनी पूल मेमोरी में, ठीक है। तो स्ट्रिंग कांस्टेंट पूल कहते हैं इसको, क्योंकि ये रिपीट वाली वैल्यू को कांस्टेंट रखेगा, ये बढ़ाएगा नहीं। नो इसका फायदा कौन उठाएगा, अब अगले बच्चे का नाम भी अगर शिवम निकलता है तो वो दोबारा लिंक कर देगा, फिर अगर चौथे बच्चे का नाम भी अगर शिवम निकलता है तो वो दोबारा कर देगा। अब ये चौथे, मतलब जरूरी नहीं है, सेक्शन अलग हो सकते हैं, क्लासेस अलग हो सकती हैं, उससे लेना देना नहीं है। We are talking about to memory efficiency, string pool की बात कर रहे हैं, इम्यूटेबिलिटी की बात कर रहे हैं। अब इम्यूटेबिलिटी मतलब can not grow, can not change, can not grow से यूं समझो कैन नॉट चेंज, इसको मॉडिफाई नहीं कर सकते। अब यूं मान लो चार बच्चों के नाम थे, चारों बच्चों के नाम सेम थे, पूल में जगह बनी एक, नाम स्टोर हुआ एक जगह, चारों बच्चों को क्या कर दिया, लिंक कर दिया। अब गलती से एक बच्चा आके बोल दे, नहीं सर मेरे को अपना नाम ना चेंज करवाना है स्कूल में, सब बच्चों का मतलब कॉमन सा है, किसी का पप्पा बोल दे कि सरनेम लगाना है फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। तो भाई साहब एस फोर वाले ने क्या कर दिया, अब अपना नाम चेंज करवा लिया। किसमें करवा लिया, शिवम शर्मा ने। अब अगर ये शिवम शर्मा ने नाम चेंज करवा लिया और ये सेम जगह लिंक करने लग गया तो भाई गड़बड़ हो जाएगी। कैसे गड़बड़ हो जाएगी, क्योंकि अब यही शिवम शर्मा चेंज नहीं होगा, अगर ये चेंज होगा तो ये तीनों का नाम में ही इफेक्ट हो जाएगा, क्योंकि उसने एक जगह वैल्यू होल्ड कर रखी थी। तो इसलिए ये वहां चेंज ना होके ये क्या कर जाएगा, एक नया शिवम शर्मा के नाम की एक वैल्यू पूल के अंदर जाके ऐड हो जाएगी। ओके, क्योंकि अगर ये चेंज हो जाता तो ये भी चेंज होता, ये भी चेंज होता, ये भी चेंज होता। क्यों चेंज होता, ये जो हमने लास्ट में देखा था, क्योंकि ये सारे किसको रेफर कर रहे थे, एक बंदे को। तो अगर ये बंदा नाम चेंज करवा लेता और वहां पे मेन पूल मेमोरी में इफेक्ट पड़ जाता और मेन पूल मेमोरी में इफेक्ट पड़ जाता तो फिर क्या हो जाता, गड़बड़ हो जाती, क्योंकि सब बच्चों के नाम क्या हो जाते, चेंज हो जाते। तो इसके लिए अलग से पूल में मेमोरी बन जाएगी, नया जगह बन जाएगी। क्या ये जो चीज़ें मैं बोल रहा हूँ क्या वो सत्य पे, सत्य घटनाओं पे आधारित हैं? जी हाँ बिल्कुल। ये मैं आपको प्रैक्टिकल प्रूफ दिखाता हूँ, क्योंकि मेरा मानना है शब्द झूठ बोल सकता है, कोड नहीं। नो, अब मैं कोडिंग ग्राउंड पे आपको प्रैक्टिकली दिखाता हूँ। ये चीज़ मैं आपको बता दूं, ये स्ट्रिंग पूल की अगर वीडियो ना देखी हो, फिर से बोल रहा हूँ, जाके देखना, प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन भी था, ठीक है। अभी तक यूट्यूब पे किसी की वीडियो नहीं देखोगे वहाँ। नो, अब बात करें जो हम कर रहे हैं इम्यूटेबिलिटी की, जो हमने किया, ये जो मैं बताने की कोशिश कर रहा था एनिमेशंस के थ्रू, वही मैं आपको कोडिंग के थ्रू बताता हूँ। Now string S T one equal to, नाम क्या रख दिया भाई इसने, शिवम नाम का बच्चा था, ठीक है, डाटा स्टोर करवा लिया। एक और बच्चे का नाम आ गया एस टी टू, इस बच्चे का नाम भी क्या था भाई, शिवम, ठीक है। अब ये हमने देख चुके हैं कहाँ पर, जो हम प्रिंट करवा रहे थे, ठीक है, S T R one equal to equal to S T R two. तो ये जब हम कर रहे थे ये हमारे को ट्रू दे रहा था, क्योंकि ओके एस टी आर वन कर दिया ना, एस टी वन और एस टी टू, सेव करेंगे कोड को, रन करते हैं तो ये मेरे को ट्रू देगा। क्यों ट्रू देगा? क्योंकि दोनों एक ही को रेफर कर रहे हो और एक ही जगह सेम वैल्यू पड़ी हुई है। ये क्या कंफर्म हो गया? नो। अगर एस थ्री वाला बंदा आता है, ठीक है, और एस टी इक्वल टू ये भी क्या रखवा ले अपना नाम, शिवम, इसका नाम भी क्या आ गया, शिवम आ गया, ठीक है।
अब ये वाले बंदे को मैं जरा कंपेयर करवाता हूँ अपने थर्ड वाले से, ठीक है? सेव करके आपको कोड दिखाता हूँ। ये भी उसी को ही रेफर कर रहा है, क्या ट्रू हो गया? नो। अब ये गलती से तीसरा वाला बंदे ने क्या बोला, मेरे को अब नाम अपना चेंज करवाना है। इसने अपने रजिस्ट्रेशन के टाइम पे नाम शिवम दिया था, नाउ इसने बोला अब मैं क्या करना चाहता हूँ, अपना नाम चेंज करवाना चाहता हूँ। इसने अपना नाम किसमें रख दिया, शिवम शर्मा में बदल दिया, ठीक है। नाउ अब इस कोड को, ठीक है, ये कोड को समझने की कोशिश करनी है। अब जब मैं इसको रन करूँगा, अभी तक मेरे को ट्रू दे रहा था, सेव करता हूँ। अब इसको जरा मैं, क्योंकि ये फॉल्स, अब ये ट्रू फॉल्स का आप मतलब जानते हो कि कंटेंट को मैच नहीं करता है, डबल इक्वल टू जो मैंने बताया था आपको पूल में, ये इंस्टांस को, ठीक है, रेफरेंस को, ऑब्जेक्ट को कंपेयर करता है, ओके, कि सेम इंस्टांस है कि नहीं है। यानी कि अभी S T S T three नया बच्चे का नाम कहीं और इंस्टांस में पड़ा है, एक न्यू मेमोरी एलोकेट हो गई इसको, गॉट इट। अगर ये बंदे का नाम सेम में चेंज होता है, क्यों ट्रू दे रहा था ना उस टाइम, तो अगर ये सेम चेंज हो जाती तो इन दोनों की वैल्यू पे क्या इफेक्ट पड़ जाता, क्या सबके नाम बदल जाते। तो अब जैसे ऐसे मैं अब पर एस टी वन को प्रिंट करवाऊँ, सेव करके, नो एस टी वन मेरा शिवम है, लेकिन मैं एस टी थ्री करवाऊँगा तो मेरा एस टी थ्री क्या हो जाएगा, शिवम शर्मा हो जाएगा। ये अपडेट हो गया है, लेकिन अपडेट होने से पहले ये उसी को पॉइंट कर रहा था क्योंकि आपने ट्रू देखा, गॉट इट। अब अगर मैं चाहूँ कंटेंट कैसे मैच होते हैं, ठीक है, that is the part of comparison, ठीक है, लिखें S T three dot equals और जो भी हमारा मतलब कंटेंट इक्वल्स लिख दो या इक्वल्स लिख दो और एस टी वन कर दो, ठीक है। सेव करेंगे कोड को, रन करेंगे तो अब ये मेरे को फॉल्स देगा। कंटेंट इक्वल्स यानी कि कंटेंट मैच कर रहा है, और सिंपल इक्वल्स भी लिख सकते हो आप। सेव करके कोड को रन करोगे तो फॉल्स, क्योंकि दोनों का कंटेंट अलग अलग है। एक और चीज़ मैं आपको, अच्छा ये ऐसा कुछ है तो ये छोड़ो अभी, ये अभी फिलहाल इम्यूटेबिलिटी रखते हैं, ज़्यादा टाइम खींचते नहीं है। ये सारा कंपैरिजन का काम है, और भी तरीके होते हैं, डबल इक्वल टू से भी आप कर पाओगे। तो ये सारा मैं आपको कहाँ बताऊँगा, आपको अपना जो भी वीडियो होगी स्ट्रिंग कंपैरिजन की, वहाँ पे ये सारा हम डिस्कस करेंगे वन बाय वन, ओके। फिलहाल आपको इस पे मैं रिसर्च करने को दे दिया ना, मतलब थोड़ा सा मैंने बता दिया स्ट्रिंग कंपैरिजन करना है, डॉट इक्वल्स बता दिया, डॉट कंटेंट इक्वल्स भी बता दिया, इस पर थोड़ा जाके करो। और डबल इक्वल टू से भी क्या कर सकते हैं, ऐसा कुछ करना है, ठीक है। फिर बाकी मैं बताऊंगा आपको आगे आने वाली वीडियो में, वीडियो के चैप्टर्स के अंदर, ठीक है। मेरे हिसाब से इम्यूटेबिलिटी समझ में आ गई है, थोड़ा ही छोटा रखते हैं। और रियल वर्ल्ड के सॉफ्टवेयर के एग्जाम्पल भी मैंने बता दिया कहाँ कैसा इंपैक्ट डाल सकता है, ठीक है। तो कुछ और रह गया हो तो कमेंट सेक्शन में मेरे को बता देना। बाकी टेलीग्राम इंस्टाग्राम पे मेरे साथ कम्युनिटी में ग्रो करना चाहते हो, जुड़ना चाहते हो तो आ सकते हो, वेलकम है। strings in java यहाँ दिख रही होगी playlist, इसमें बहुत सारा कंटेंट आने वाला है, ओके। नीचे अपनी मेन playlist है कोर्स की। Bye bye.